नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राहुल है और मैं दी इंजीनियरिंग माइंडसेट डॉट कॉम से हूँ। इस वीडियो में हम कैपेसिटर के बारे में बात करेंगे कि वे काम कैसे करते हैं, उनका उपयोग कहाँ होता है और वे महत्वपूर्ण क्यों होते हैं। याद रखिए कि बिजली खतरनाक होती है और घातक साबित हो सकती है। बिजली का काम करने के लिए आपके पास आवश्यक योग्यता होनी चाहिए और आपको सक्षम होना चाहिए। कैपेसिटर के टर्मिनलों को न छुएं क्योंकि इससे बिजली के झटके लग सकते हैं। तो कैपेसिटर क्या होता है? कैपेसिटर विद्युत आवेश को संग्रहित करता है। यह थोड़ा बहुत बैटरी जैसा ही है, हालाँकि इसमें ऊर्जा का संग्रहण अलग तरीके से होता है। यह बैटरी जितनी ऊर्जा तो इकट्ठी नहीं कर सकता, लेकिन यह ऊर्जा को कहीं अधिक तेजी से संचय कर सकता है और तेजी से रिलीज कर सकता है। यह बहुत उपयोगी है और इसलिए लगभग हर सर्किट बोर्ड में कैपेसिटर का उपयोग किया जाता है। कैपेसिटर कैसे काम करता है? पहले आप एक ऐसे पाइप की कल्पना कीजिए जिसके अंदर पानी बह रहा हो। इसमें पानी तब तक बहता रहेगा जब तक हम वॉल्व को बंद नहीं कर देते। वॉल्व बंद कर देने पर इसमें पानी का प्रवाह बिल्कुल भी नहीं हो सकता। यदि वॉल्व के बाद हम पानी को टैंक में बहने दें तो टैंक में थोड़ा पानी जमा हो जाएगा, लेकिन पाइप से बाहर पानी बहना जारी रहेगा। जब हम वॉल्व को बंद कर देंगे तो टैंक में तो पानी जाना बंद हो जाएगा, लेकिन हमें पानी की स्थिर आपूर्ति तब तक मिलती रहेगी जब तक टैंक खाली नहीं हो जाता। टैंक को फिर से भर जाने पर हम वॉल्व को जब चाहे खोल और बंद कर सकते हैं। हमें पाइप के सिरे से पानी की निर्बाध आपूर्ति मिलती है जब तक कि टैंक पूरी तरह से खाली न हो जाए। इस प्रकार पानी इकट्ठा करने और आपूर्ति में आने वाली रुकावटों को दूर करने के लिए हम पानी के टैंक का उपयोग कर सकते हैं। विद्युत सर्किट में कैपेसिटर पानी की टंकी के रूप में कार्य करता है और ऊर्जा का भंडारण करता है। यह आपूर्ति में आने वाली रुकावटों को दूर करने के लिए इस ऊर्जा को रिलीज कर सकता है। यदि कैपेसिटर के बिना एक साधारण सर्किट को बहुत तेजी से चालू और बंद किया जाए तो एक रोशनी चमकेगी, लेकिन अगर हम सर्किट में कैपेसिटर जोड़ दें तो रोशनी रुकावट के दौरान भी जलती रहेगी, कम से कम एक छोटी अवधि के लिए, क्योंकि अब कैपेसिटर सर्किट को विद्युत आपूर्ति दे रहा है और डिस्चार्ज हो रहा है। एक साधारण कैपेसिटर के अंदर सुचालक धातु की दो प्लेटें होती हैं जो आमतौर पर एल्यूमीनियम या एल्यूमिनियम की बनी होती है। इन्हें सिरेमिक जैसे डाई इलेक्ट्रिक कुचालक पदार्थ से अलग किया जाता है। डाई इलेक्ट्रिक का अर्थ है कि यह सामग्री विद्युत क्षेत्र के संपर्क में होने पर ध्रुवीकरण करती है। कैपेसिटर का एक सिरा सर्किट के धनात्मक सिरे से और दूसरा सिरा ऋणात्मक सिरे से जोड़ा जाता है। आप देखेंगे कि कैपेसिटर में एक तरफ पट्टियां और निशान बने हैं। ये बताते हैं कि कौन सा सिरा ऋणात्मक है। इसके अलावा ऋणात्मक सिरा छोटा होता है। यदि हम कैपेसिटर को बैटरी से जोड़ते हैं तो voltage इलेक्ट्रॉनों को ऋणात्मक सिरे से कैपेसिटर की तरफ भेजेगी। कैपेसिटर की एक प्लेट पर इलेक्ट्रॉन जमा हो जाएँगे और दूसरी प्लेट कुछ इलेक्ट्रॉन छोड़ देगी। फिर भी कुचालक पदार्थ होने के कारण इलेक्ट्रॉन कैपेसिटर से होकर नहीं गुजर सकते। अंत में कैपेसिटर और बैटरी की voltage समान हो जाएगी और इलेक्ट्रॉनों का बहना बंद हो जाएगा। अब कैपेसिटर के एक तरफ इलेक्ट्रॉन जमा हो चुके हैं, जिसका मतलब है कि हमारे पास ऊर्जा संग्रहित है।
और हम जब चाहें इसे रिलीज कर सकते हैं। चूँकि एक तरफ इलेक्ट्रॉन अधिक हैं और इलेक्ट्रॉन ऋणात्मक रूप से चार्ज होते हैं, तो इसका मतलब यह है कि हमारे पास एक सतह धनात्मक और दूसरी सतह ऋणात्मक है और इन दोनों के बीच में पोटेंशियल या voltage का अंतर होगा। हम इसे मल्टीमीटर से माप सकते हैं। Voltage दबाव की तरह है। जब हम voltage मापते हैं तो हम दो सिरों के बीच का अंतर या पोटेंशियल अंतर माप रहे होते हैं। यदि हम एक दबाव युक्त पानी की पाइप की कल्पना करें तो प्रेशर गेज के द्वारा इस दबाव को देख सकते हैं। प्रेशर गेज दो अलग-अलग बिंदुओं के बीच तुलना भी कर रहा है, पाइप के अंदर के दबाव और पाइप के बाहर वायुमंडलीय दबाव। जब टैंक खाली होता है तो गेज की रीडिंग शून्य होती है, क्योंकि पाइप के अंदर और बाहर का दबाव समान होता है और उनकी आपस में तुलना नहीं हो सकती। दोनों का दबाव बराबर होता है। Voltage के साथ भी ऐसा ही है। हम दो बिंदुओं के बीच का अंतर माप रहे होते हैं। अगर हम 1.5 वोल्ट की बैटरी के दोनों सिरों के बीच मापें तो हमें 1.5 वोल्ट की रीडिंग मिलेगी। लेकिन यदि हम एक ही सिरे पर मापेंगे तो शून्य की रीडिंग आएगी, क्योंकि वहाँ कोई अंतर नहीं है, वह समान है। अब कैपेसिटर पर वापस आते हैं। दो सिरों को मापने पर जो voltage का अंतर आता है वह इलेक्ट्रॉनों के इकट्ठा होने से होता है। बैटरी से अलग करने पर भी यही रीडिंग आती रहेगी। चुंबक के बारे में याद करें, विपरीत बिंदु एक दूसरे को आकर्षित करते हैं और एक दूसरे की ओर खींचते हैं। यही नेगेटिव यानी ऋणात्मक चार्ज वाले इलेक्ट्रॉनों के साथ होता है। वे दूसरी तरफ की प्लेट पर परमाणुओं के सकारात्मक चार्ज कणों से आकर्षित होते हैं, लेकिन कुचालक सामग्री लगे होने के कारण वे उन तक कभी नहीं पहुँच सकते। दोनों पक्षों के बीच यह खिंचाव विद्युत क्षेत्र कहलाता है, जो किसी अन्य मार्ग के बनने तक इलेक्ट्रॉनों को अपनी जगह बनाए रखता है। यदि अब हम सर्किट में एक छोटा लैंप जोड़ दें तो इलेक्ट्रॉनों को बहने और दूसरी तरफ पहुँचने का रास्ता मिल जाता है। तो इलेक्ट्रॉन लैंप से बहते हुए इसे power देते हैं और कैपेसिटर के दूसरी तरफ पहुँच जाते हैं। हालाँकि यह थोड़े समय के लिए ही होता है, जब तक दोनों तरफ के इलेक्ट्रॉन बराबर न हो जाएँ। इसके बाद voltage शून्य हो जाएगा, खिंचाव के लिए कोई बल नहीं होगा और कोई इलेक्ट्रॉन नहीं बहेगा। जब हम बैटरी को फिर से जोड़ते हैं तो कैपेसिटर चार्ज होने लगता है। इससे हमें बिजली की आपूर्ति रोकने में मदद मिलती है और कैपेसिटर बिजली आपूर्ति में अवरोध के दौरान बिजली प्रदान करता है। हम कैपेसिटर का उपयोग कहाँ करते हैं? हम कैपेसिटर का उपयोग हर जगह करते हैं। वे दिखने में थोड़े अलग हो सकते हैं, लेकिन उन्हें पहचानना बहुत आसान है। सर्किट बोर्ड में ये कुछ इस तरह के दिखते हैं और इंजीनियरिंग ड्राइंग में इन्हें इस तरह बनाया जाता है। हमें कुछ बड़े कैपेसिटर भी देखने को मिलते हैं, जिनका उपयोग इंडक्शन मोटर, छत के पंखों और एयर कंडीशनर में किया जाता है। हमें इस प्रकार के विशालकाय कैपेसिटर भी मिलते हैं, जिनका उपयोग बड़ी इमारतों में दुर्लभ पावर फैक्टर को ठीक करने के लिए किया जाता है। कैपेसिटर के एक हिस्से में हमें दो मान मिलेंगे। ये मान capacitance और voltage होते हैं। कैपेसिटर का capacitance फैरेड्स की यूनिट में मापा जाता है, जिसे F से प्रदर्शित करते हैं। हालाँकि आमतौर पर कैपेसिटर को माइक्रोफैरेड में मापा जाता है, तो इसका एक माइक्रो सिंबल भी है जो कुछ ऐसा दिखता है जैसे अंग्रेजी अक्षर यू में एक पूंछ बना दी गई हो। दूसरा मान voltage है, जिसे V से दिखाते हैं। कैपेसिटर पर लिखा voltage का मान वह अधिकतम voltage है जो कैपेसिटर संभाल सकता है। हमने voltage के बारे में विस्तृत जानकारी एक अलग वीडियो में दी है, उसे देखने के लिए नीचे दिए गए लिंक पर जाएँ। इस कैपेसिटर को एक निश्चित voltage के लिए बनाया गया है और यदि मैं voltage को इससे अधिक बढ़ा दूँगा तो यह फट जाएगा। मैं इसे धीमी गति में दिखाऊँगा।
मस्त है ना? हम कैपेसिटर का उपयोग क्यों करते हैं? कैपेसिटर के सबसे आम उपयोगों में से एक है बड़ी इमारतों में पावर फैक्टर ठीक करना। सर्किट में जब बहुत सारे इंडक्टिव लोड लगा दिए जाते हैं तो करंट और voltage तरंगों का तालमेल बिगड़ जाता है और करंट voltage से पीछे हो जाता है। इसको रोकने के लिए तब हम कैपेसिटर बैंक का उपयोग करते हैं और दोनों को वापस तालमेल में ले आते हैं। पावर फैक्टर को इससे पहले हमने विस्तार से समझाया है, उसे देखने के लिए नीचे दिए गए लिंकों को देखें। इसका दूसरा मुख्य उपयोग एसी को डीसी में बदलते समय पीक्स को हटाना है। जब हम एक फुल ब्रिज रेक्टिफायर का उपयोग करते हैं तो एसी साइन तरंग उलट जाती है और धनात्मक और धनात्मक दिशा में ऋणात्मक साइकिल बनाती है। इस ट्रिक से सर्किट को लगता है कि उसे डीसी करंट मिल रहा है, लेकिन इस तरीके की सबसे बड़ी समस्या यह है कि पीक्स के बीच में गैप आता है। पर जैसा कि हमने पहले देखा, कैपेसिटर का उपयोग करके हम इस रुकावट के दौरान ऊर्जा रिलीज कर सकते हैं, जो बिजली की आपूर्ति को डीसी की तरह निरंतर बनाता है। हम मल्टीमीटर का उपयोग करके capacitance और स्टोर की हुई voltage को माप सकते हैं। सभी मल्टीमीटरों में capacitance का फंक्शन नहीं होता है, लेकिन मैं जो मॉडल इस्तेमाल कर रहा हूं उसका लिंक नीचे अवश्य दूंगा। कैपेसिटर के साथ काफी सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि अब हम जानते हैं कि यह ऊर्जा संग्रहित करता है और इससे सर्किट से अलग होने के बाद भी लंबे समय तक उच्च voltage हो सकती है। Voltage चेक करने के लिए हम मीटर को डीसी voltage पर लाते हैं और लाल तार को कैपेसिटर के धनात्मक और काले तार को ऋणात्मक सिरे से जोड़ देते हैं। यदि हमें कई वोल्ट या उससे अधिक की रीडिंग मिलती है तो टर्मिनलों को किसी रजिस्टर या प्रतिरोधक से सुरक्षित रूप से जोड़कर कुछ ऊर्जा डिस्चार्ज कर देनी चाहिए और voltage को पढ़ना जारी रखना चाहिए। हम यह सुनिश्चित करना चाहते हैं कि इसे छूने से पहले यह मिली वोल्ट्स रेंज तक कम हो जाए, वरना इससे हमें झटका लग सकता है। capacitance को मापने के लिए हम बस मीटर को कैपेसिटर फंक्शन पर ले आते हैं। हम लाल तार को धनात्मक सिरे से और काले तार को ऋणात्मक सिरे से जोड़ते हैं। थोड़ी देरी के बाद मीटर हमें रीडिंग देता है। हमें संभवतः दिए गए मान के करीब की रीडिंग मिलेगी, लेकिन एकदम सटीक नहीं। उदाहरण के लिए इस वाले को 1000 माइक्रोफैरेड पर रेट किया गया है, लेकिन जब हम इसे पढ़ते हैं तो हमें लगभग 946 का माप मिलता है। इस वाले को 33 माइक्रोफैरेड पर रेट किया गया है, लेकिन मापने पर लगभग 36 मिलता है। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, लेकिन आगे सीखने के लिए स्क्रीन पर दिखाए गए वीडियोस को देखिए और मैं अगले अध्याय के साथ आपसे फिर मिलूंगा। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और इंजीनियरिंग माइंडसेट डॉट कॉम पर हमें फॉलो करना न भूलें।